Stock Queries के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, investment का एक सबका investment जिसकी भी फिलोसफी जैसी भी हो, चाहे investment मंत्रा या investment आइडियोलॉजी, ड्रीम रहता है हर एक आदमी का कि उसके investment का हंड्रेड टाइम्स रिटर्न मिले, टू हंड्रेड टाइम्स रिटर्न मिले। ये share market में पॉसिबल है। मैंने दो दिन पहले ही आपको आ, मैंने वीडियो बनाकर बताया, दिखाया था कि देखिए कैसे पॉसिबल हुआ है। ठीक है, के आई इंडस्ट्री का रिटर्न का पोर्टफोलियो मैंने दिखाया था। तो क्या ऐसा हर कंपनी में हो सकता है? हर कंपनी में तो पॉसिबल नहीं हो सकता है, लेकिन ऐसी इन फ्यूचर्स में फ्यूचर वाली कंपनियां हैं जो मल्टी टाइम्स ग्रेथ ग्रोथ की पोटेंशियल रखती हैं। कुछ ऐसे सेक्टर हैं जो फ्यूचर की सेक्टर बोली जाती है जिनमें multi times multi times growth की पोटेंशियल रख है और आज के डेट में बहुत ही छोटी है, अभी छोटी ही है। ठीक है ना। आज के डेट में माइक्रो कैप है, स्मॉल कैप है, कोई लार्ज कैप नहीं बना है, लेकिन आने वाले पंद्रह साल में, बीस साल में वो कंपनियां लार्ज कैप, सब के सब लार्ज कैप कंपनियां होंगी। इतनी उनके अंदर पोटेंशियल है। इसलिए बोला जाता है कि भाई ग्रो, जब हम बात करते हैं इन्वेस्टिंग की, तो इन्वेस्टिंग की एक सिंपल सा फिलोसफी होती है कि इन्वेस्ट इन बिजनेस। ठीक है, बिजनेस में पोटेंशियल पहचानिए, किस बिजनेस सेक्टर में पोटेंशियल है मल्टी ग्रोथ सेक्टर का, और उसी बिजनेस में इन्वेस्ट कीजिए, ना कि स्टॉक के प्राइस में दोस्तों। तभी आप इन्वेस्ट का कंपाउंडिंग का इंजॉय ले पाएंगे। उसी तरह से फ्यूचर वाली जो सेक्टर है, यानी कि जिसके अंदर ग्रोथ की मल्टी टाइम्स ग्रोथ की पोटेंशियल है, निसंदेह ई भी एक सेक्टर है। इलेक्ट्रिकल व्हीकल की कंपनियां जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल सेक्टर में काम कर रही हैं, वो उनके अंदर निसंदेह बहुत ज़्यादा ग्रोथ की पोटेंशियल है। और ड्रोन्स मेकिंग में, drones all across the world, drones making वाली कंपनियां के अंदर निसंदेह बहुत बड़ा मतलब कि पोटेंशियल छुपा हुआ है। और तीसरी कंपनी, तीसरा जो सेक्टर है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक का भी, जैसे सब लोग चाटबोट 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 का हंगामा कर रहे हैं, क्या है चाटबोट? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही तो है दोस्तों। इस सेक्टर में काम करने वाली कंपनियां, इनके अंदर इतनी ग्रोथ की पोटेंशियल है कि शायद आप अंदाजा नहीं लगा पाएं। और आज के पंद्रह साल के बाद, दस साल के बाद अगर हम इस बात बात करेंगे तो उस टाइम पर जो आदमी अगर इन्वेस्ट किया रहेगा वो अपने आप को किंग समझेगा, और जो आदमी इस अपॉर्चुनिटी को मिस कर देगा वो पछताएगा कि काश मैंने दस साल पहले मार्केट प्राइस पर, जो मार्केट प्राइस अवेलेबल था, दस हजार, दस हजार रुपया भी मैं लगा कर छोड़ दिया रहा था, तो आज दस से पंद्रह साल में मेरे पैसे कितने गुने हो गए रहते दोस्तों। इसी drone sector की मैं एक और कंपनी के बारे में बात कर रहा हूं जिसके अंदर तीन चार दिन पहले ही ब्रेकआउट हुआ है। एक स्मॉल कैप कंपनी है, बोल सकते हैं माइक्रो कैप कंपनी है, ब्रेकआउट हुआ है और मैं कंटिन्यूअसली उस पर वीडियो बनाते ही रहता हूं दोस्तों। यहाँ दोस्तों मैं बात कर रहा हूं जेन टेक, जेन टेक्नोलॉजी वाली कंपनी की। ये देखिए डे फ्रेम का चार्ट लगा के रखा है मैंने।
प्राइस को स्टडी करने के लिए लॉन्ग डिस्टेंस की मूविंग एवरेजेस लगा कर रखा हुआ है हमेशा की तरह। 200 डेज की मूविंग एवरेज जो है ये ग्रीन वाली लाइन है, 150 डेज की येलो वाली लाइन है और 100 डेज की ये रेड वाली लाइन है। प्राइस के स्टैंड को चेक करने के लिए हमने आरएसआई लगा के रखा हुआ है। एट प्रेजेंट देखेंगे आरएसआई तो 73 के पास चल रहा है, यानी कि अभी भी ये ओवरबॉट जोन में हम कंसीडर नहीं करेंगे इसको, लेकिन निसंदेह प्राइस के अंदर इतना स्ट्रेंथ शो कर रहा है कि कमाल की बात है। और मैं आपको बता दूं कि जब प्राइस ये, जब ये तीनों जब लाइन एक के ऊपर क्रॉस कर रहा था, 100 डेज के ऊपर क्रॉस कर रहा था, तब भी मैंने आपको वीडियो बनाकर आप लोगों को बताया था कि नजर बनाए रखिए। जब इस लेवल को प्रीवियस अपने हाई के लेवल को जो कि दो सौ बत्तीस रुपया के आसपास था, जैसे इसने क्रॉस किया और इसके ऊपर नेक्स्ट डे का ये सस्टेन किया दो दिन का, तो भी मैंने आपको बनाया था कि अब इसके अंदर ब्रेकआउट की पोटेंशियल जनरेट हो रही है। और जब all time high, previous all time high जो कि दो सौ अंठावन रुपया का, यानी कि ये वाला प्राइस पर जैसे इसने ब्रेकआउट लिया, मैंने उस दिन भी आपको वीडियो बनाकर मैंने आपको बताया था कि दोस्तों अब इसके अंदर सक्सेसफुल ब्रेकआउट हो गया है, अब आपको इसके अंदर माल उठाने की तैयारी करना स्टार्ट कर देना चाहिए दोस्तों। ठीक है, आप जाकर Stock Queries की वीडियो में देख सकते हैं कि मैं बार-बार आपको वीडियो बनाकर आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि दोस्तों ये एक ऐसा सेक्टर है कि अगर आपका दाव सही हुआ तो बात पैसे की नहीं, आपके दस हजार रुपये को भी ये सौ गुना, तीन सौ गुना, चार सौ गुना, पाँच सौ गुना करने का दम रखता है दोस्तों। ये एक ऐसा सेक्टर है, सिर्फ आपका डिसीजन ही सही आपको प्रूव करेगा। दस हजार लगाकर आप एक दिन में नहीं बन जाएंगे करोड़पति, आपको दस साल पंद्रह साल का टाइम देना ही पड़ेगा दोस्तों। अगर इतना टाइम नहीं दे सकते हैं तो फिर क्या आप share market से पैसा कमाएंगे। अगर दस हजार लगा भी दे रहे हैं, दस हजार लगा दे रहे हैं, तो आपका दस साल के नेक्स्ट टेन ईयर्स में रिस्क कितना है, सिर्फ दस ही हजार का रिस्क है ना। लेकिन अगर आपका दांव सही हो गया, जो कि पोटेंशियल शो कर रहा है कि आपका दांव सही होने की पूरी की पूरी संभावना है, तो आप सोचिए कि दस हजार को कितनी बड़ी अमाउंट बनाकर ये दे देगा, ये कंपनी कितनी बड़ी अमाउंट बनाकर दे सकती है दोस्तों। ब्रेकआउट हुआ है निसंदेह, मैं आपको यही बोलूंगा कि इसी प्राइस के ऊपर आप एंट्री ले सकते हैं, छोटे से अमाउंट्स के बाद एंट्री ले सकते हैं, या जब जब ये प्राइस वापस थोड़ा सा नीचे डिप करे, वापस इसमें थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आए तो भी आप ऐड करते रहिए इसमें। ये स्मॉल कैप की कंपनी है लेकिन निसंदेह एक बहुत बड़ी कंपनी है। मैं लेके आया हूँ जेन टेक्नोलॉजी के आपके ऑफिशियल वेबसाइट पर। ये फोटो देखकर ही आपको लग रहा होगा कि ये कॉम्बैट और इंडियन आर्मी से रिलेटेड कंपनी है। जी हाँ दोस्तों, इसका वन ऑफ द प्रोडक्ट जो है वो एंटी ड्रोन सिस्टम की है, एंटी ड्रोन सिस्टम की है।
ठीक है, एंटी ड्रोन सिस्टम की है, एंटी मिसाइल सिस्टम की है और इनका जो प्रोडक्ट है मोस्टली इसके जो क्लाइंट है वो इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है। ठीक है, आप ये देख सकते हैं टेक्निकल वर्डिंग यूज किया गया है। ये रडार तो इतना आप समझ ही गए होंगे, ड्रोन जैमर इनका है, हार्ड किल है। आ, ये तरह तरह की सर्विस प्रोवाइड करते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। यहाँ पर देखिए एंटी ड्रोन सिस्टम प्रोवाइड करते हैं और लाइफ रेंज में देखेंगे तो टैंक को टारगेट करने के लिए सूट हाउस का लाइफ स्टिमुलेशन प्रोवाइड करते हैं, multi functional target, smart target, tank zeroing system provide करते हैं, air to ground firing range scoring system, जो मिसाइल की टेस्टिंग वगैरह होती है, missile tank to air to air, soil to air मार करने वाली मिसाइल होती है, उसके लिए सिस्टम प्रोवाइड करते हैं दोस्तों। इसके अलावा इनका लाइफ रेंज है जो टैंक को टारगेट करने के लिए है, corner shoot weapon system provide करते हैं। ये गवर्नमेंट को पूरी की पूरी एक यानी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को एक अच्छी खासी अपनी ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं। मैं चाहूँगा, मैं आपको इनकरेज करूँगा कि इनके वेबसाइट को आप विजिट करें। जब आप इनके वेबसाइट को विजिट करेंगे तो आप देखेंगे कि किस किस फील्ड में, किस किस सेक्टर में गवर्नमेंट को सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं या अपनी सर्विस ये दे रहे हैं। और आपको भी मालूम होगा कि इंडियन डिफेंस जो है अब अपना एक्सपोर्ट करने लग गई है एशियन और बहुत सारे अफ्रीकन कंट्रियों को। अब इंडिया गवर्-, इंडिया का डिफेंस सेक्टर बहुत बड़ा होने जा रहा है। एक दूसरा रीज़न है जो इस कंपनी में investment वर्दी बनाता है अगले 10 से 15 साल 20 साल के लिए, वो ये कि इंडियन डिफेंस अब इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी करने लगा है अपना सर्विस, अपना प्रोडक्ट। ठीक है, तो जितना जित, जैसे जैसे इनका प्रोडक्ट सर्विस इंडिया गवर्नमेंट का बढ़ेगा, निसंदेह इससे जुड़ी हुई कंपनियां, हर कंपनी का रिवेन्यू बढ़ेगा, बिजनेस बढ़ेगा, प्रॉफिट बढ़ेगा, इससे ही स्टॉक प्राइस बढ़ेगा जो अल्टीमेटली आपको बेनिफिट ही पहुंचाएगा दोस्तों। ठीक है, अब मैं आपको इसके फंडामेंटल पे लेके आया हूं। देखिए 8 मार्च का क्लोजिंग प्राइस दो सौ बेरासी रुपया का है। आज ही के दिन इसने 52 वीक हाई लगाया था दो सौ चौरासी का और 52 वीक लो है जीरो एक सौ चौवालीस रुपया का। डिविडेंड यील्ड 0.04% है, फेस वैल्यू 1 का है, इंडस्ट्री का पी 32.9 का है, मार्केट कैपिटलाइजेशन 2246 करोड़ की कैपिटल वाली कंपनी है, यानी एक स्मॉल कैप कंपनी है। स्टॉक का पी 91.7 है। आरओसी और आरओई जब देखेंगे तो कोई अट्रैक्टिव नहीं लगेगा, लेकिन ये एक रीजन नहीं है कि स्टॉक को हम खराब बोल दें। ठीक है, स्टॉक के फ्यूचर को हम देखकर, फ्यूचर बिजनेस के पर्सपेक्टिव को देखकर हम दोस्तों इस स्टॉक के सिलेक्शन का आइडिया दे रहे हैं। और आप जब देखेंगे, मैं आपको अगर क्वार्टरली रिपोर्ट रिजल्ट पे लेके आऊं तो आप देखेंगे कि ये कंपनी निगेटिव से जाके निगेटिव से जाके constantly one quarter, two quarter, three quarter, four quarter, five quarter, constantly five quarter ये कॉन्स्टेंटली कंपनी प्रॉफिट जनरेट करने में कामयाब रही है, बिजनेस की रेवेन्यू बढ़ाने में अपने कामयाब रही है। ये दिखाता है कि आने वाला वक्त जो है इस सेक्टर का है और इस सेक्टर में बने जो लोग रहेंगे वो अच्छा खासा प्रॉफिट कमाता हुआ दिख सकते हैं दोस्तों।
मेरी, मेरा तो one of the favourite company है ये, मैं ऑलरेडी इन्वेस्टेड हूँ इसमें लॉन्ग टर्म में नेक्स्ट ट्वेंटी ईयर्स के लिए। लेकिन मैं चाहूँगा, आपको इंकरेज करूँगा कि आप अपना investment करने से पहले, डिसीजन लेने से पहले आप एक बार इस कंपनी के बारे में खुद भी रिसर्च कर लें। जब आपका ट्रस्ट हो तभी इन्वेस्ट करें दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you, शुभ रात्रि।